प्राचार महुदाएं सम्मानिय उप्राचार महुदाएं विद्वान सिक्षक शाथियो और बहुत ही प्यारी बच्चो आज एक दिसंबर है विस एड्स दिवस के रूप में सारे संसार में से मनाया जाता है आपके मन में यह विचार आ रहा होगा कि एड्स क्या है और यह दिवस क्यों मनाया जाता है इन्हीं कुछ प्रिष्णों का उत्तर देने के लिए मैं यहां आया हूं तो बच्चो प्राचिन काल से ही मानव सब्विता अनेक बीमारियों का सिकार होती रही है और समय समय पर उन पर बजय भी प्राप्त की गई है लेकिन मानव के द्वारा की गई कुछ गति भी दियां कि पर्याबरन का इतना रास कर देती है कि नए नए इस्ट्रेंड और नए नए बीमारियों का जन्म हो जाता है कुछ ऐसी बीमारियां जो पर्याबरन में पहले से मौजूद नहीं थी वो इस्ट्रेंड के रूप में आ जाती है आपने बीमारियों के नाम सुने होंगे वर्ड फिलू आपको मन में लगता होगा कि चुडियों को होने वाली बीमारी होगी और सवाब क्यों होती भी थी लेकिन यह जो मर्यादा मनुस्य ने तोड़ी है उसका परिणाम है कि बड़ फिलू मनुस्त को हो रहा है कि पहले ऐसा होता था कि कोई वीमारी अधी पेड़ पोदों की है तो मनुस्त में नहीं होती थी वहीं उसकी कि जो परजीवी है उसकी एक मर्यादा थी वह कभी भी अपनी मर्यादा का उलंगन नहीं करता था और यह सच्छा है कि संसार की कोई तागत किसी भी प्राणी को एक तरह से पूरी तरह नहिस्तानाबूद नहीं कर सकती आप जितनी कोशिस करेंगे करते मुरूप से समस्था बैसे बैसे बढ़ती जाएगी फिरकिर्दी खुद चैन करती है कुछ चीजों का इस तरह से डाइनसोर का परचस जो आसे काल में रहा देखते ही देखते वो आज बिलुप्त हो गए हैं और उनके कुछ अपसेश चिपकली किर्गेट और मगरमच के रूप में है आता है कि मनुस्ता अपनी मर्यादा को मत जंगलों में कहीं अस्तिल्यक जंगलों में भारत के जंगलों में लगातार कहीं आग लगने की घटनाएं होती ही रहती हैं और बे तर्टीब तरीकेस उनको काटा जा रहा है लगाने की बात तो छोड़िये जो लगे हुए हैं उनको भी ठोड़ा नहीं जा रहा है ऐसी स्थिति में हमने फिछले दो साल में देखा एक एक ऑक्सिजन से लेंडर के लिए लोग कतार में लगे हुए थे ऑक्सिजन अनुपलब्द थी जो फ्री और कॉस्ट उपलब्द रहती प्रिकृति के द्वारा लोगों ने अजारों लाग रुपी खर्च किये ऑक्सिजन मिल नहीं पाई कई लोग अकाल मिर्थी को प्राप्त हुए मैं मूल आज का जो टॉपिक उस पर लोटता हूं कि उन्हीं खतरनाक बीमारियों में से एक है एड्स इसका फुल फॉर्म है एक्वाइड याने जो अर्जित की जाती है इम्यूनो डिफेंसिंसी याने हमारे जो तो रोगों से लड़ने की सकती है उसको कम करती है बीमारी और आखिरी में सिंड्रॉम का मतलब होता है अनेग बीमारियों का लक्षण एक साथ दिखाई देना तो यह जो बीमारी है यह अर्जित की जाती है स्वभेव नहीं आती जैसे मैंने बताए कि स्वाइन फिलू पहले पिक्स को होता था मनुस्को और है चिकन मुनिया चिकन स्कोता था मनुस्को रहा है इवन कोरोना चमगा अच्पारण को भूता था उसके कारण कूरी मानव सबता के ऊपर संक्राइब वोगया था कई देशों में अभीभी कोरोना है गया नहीं है लोग तरहाई माम तरहाई माम कर रहा है तो जब एट्स की शुरुवात हुई यह बायरस आया कहेंसे और मनसुमें फैला कहेंसे तो सब सब्सक्राइब दिखाई दिए डांक्टर लुक मॉन्टेग्नियर टेमन और टीमोसाइंटिस्ट मिलकर खोज रहे थे कि यह अजीब प्रकार की अलग बीमारी कहां से आई यह क्या है तो उसमें देखा गया कि व्यक्ति के इम्म्यून सिस्टम को रोगों से लड़ने की सकती क लगातार कम कर रहा था वो वायरस थोड़ा समय इसमें बाइलो जी बता देता हूं हमारे सरीद में रोगों से लड़ने की एक सकती स्वामेव इसवर के द्वारा प्रदथ हैं और यह अनेक प्रकार के जो स्वेट रख्ट कडिकां हैं उन्हीं से मिलते चुलते कुछ हैलप जानते हैं कि यह हमें कभी इनफेक्शन होता है तो तुरंट तयार हो जाते हैं और से बचाते हैं शंसार की कोई दवाई को मजबूत करती है है और परसार से रोब ऑन दो तरीके से काम करती है या तो डिए इसे और इने बने की फिरकिरिया उसको रोग दीती हैं कि या आरेने से बनने की पिर नो हम त्रांसलीसन कहते हैं कि इन दो सिद्धान दों पर हमेशा कोई इंटीवायोकिक है और किटाणों की संक्या को रोग देता है बहुत ही नटोरियस वाइरस है भूत ही खतर्नाग झौरुप धारन किया रहता है जिस तरह से हमने आधिकाल में देखा कि राबन जब सीता मैया का हरन करने के लिए आए तो वो साधू के बेस में थे जब भी आतंगबादी हमले होते हैं वो हम ऐसा किसी सैनिक की बेस हूसा में आते हैं और उनमें सामिल हो जाते हैं हम प्राचीन कथाओं में पढ़ते हैं कि जब भी राउ के तुँ आए तो देवताओं का रूप धारण करके रूप बदल कर आए और अम्रत पान किया उसका परिणाम ही होता है कि हमने कहानी किस्व में सुना है कि चंद्र गरेन और शूरी गरेन होते हैं क्योंकि उन्होंने खोड़कों पहचान लिया था लेकिन हमारे पहरें क्यों कि प्राया और पहचान न होने के कारण कि यहीं रूप बदलता है यहीं से आरेने और आरेने से पुन्हाँ लिता है ऑर हमारी जो ड्रक्स हैं कैसी कोई दाबाई है जो एक साथ ट्रांस्क्रिफ्जन और reverse transcription को रोक सके अब एक साथ भोपाल और एक साथ इंदोर नहीं जा सकते हैं अब एक बार में एक जिसा में जा सकते हैं यह वायरस तुरंट पल्टी मारता है और DNA से जब RNA बन रहा हुता है हम प्रोसेस को रोकते हैं आरेने से तुरंट DNA बनाने लगता है अब बच्चों की एक कॉश्चन होता है मन में कि सर ऐसा क्यों नहीं होता कि हम दो दवाईयों का इस्तेमाल करें जो प्रोसेस रहती हमारा जो सिस्टम रहता है वह हमेशा एक लाइन में जाना पसंद करता है यह आप उसके सांथ को ड्रक्स का प्रयोग करेंगे हो सकता है आपकी जान पर संक्ट आ जाएं तो बड़े सोच बिचार कर इन दवाईयों को बना रहे हैं कुछ दवाईयां बनी जो इस बारेस की ग्रोथ को पूरी तरह खतम तो नहीं कर सकते लेकिन अधी अर्ली स्टेज में पता चल जाता है कि किसी संबंदित व्यक्ति को HIV इंफेक्शन हो गया है तो फर्दर जो ग्रोथ है प्रोग्रेस उसको रोग दिया जाता है अब पूस्ते हैं कि भाई यह फैल जाता है तो 100% संबावना है कि स्वस्त व्यक्ति एड्स से गर्सित हो जाएगा तो हमेसा जब भी आप ब्लड ट्रांस्पोर्टिशन की बात करें रख्ताधान की बात करें हमेसा पहले चेक कर लें जो व्यक्ति व्यक्ति दे रहा है दोनों में HIV एंटीजन नहीं होना चाहि कि हम जब छोटे बच्चे थे तो उस समय एकी स्रिंज रहती थी कांच की और एक मॉटी सुई रहती थी गरम पानी में उसको डाला जाता था उसका इंफेक्शन रोका जाता था बैठ जाए यह आदि आपको दिक्कत हो रही है क्योंकि थोड़ी इसी मैं चाहता हूंगा इस हों आफ हो रहे होएं और यह ठाइब होहां है लाए ऐक व्यक्ति के र Radio में चड़ाने से दूसरा वह रा संकृत कर्दी पें के दवारा इस्तेमाल है इस ओध है फुजह है इसका इस्तिमाल जाए उस स्वेक्षिक लिए करतेएं उसमें वारत चले आते हैं आप ऑप करना है कोरिंटन का मतलब क्या होता है कि इंफेक्शन रोकने के लिए करना क्या पड़ता है सामने से हाथ धोना मास्क लगाना दूर से नमस्ते करना ना कि गले मिलना और हाथ मिलाना यह कुछ हमारे बार प्रवेस्ट रहता है कि आप जब खाना खाने बैठते हैं तो स्वाश्च होकर बैठते हैं हाथ पैर दोकर बैठते हैं रोज नहाना कपड़े साफ करना यह हमारे प्रची परणपरा का अंग राहे तो चीज़ होई तीज़ी चीज़ होई यदि कोई माता इसके पेट में बच्चा पल रहा है यदि वो संक्रमित है किसी भी बीमारी से एड्स बीमारी से तो उसके बच्चियों को भी 100% संभाबना है कि प्ले संटा के द्वारा जब रख महां से बच्चे के अंदर जाएगा वायरेस भी पहुंचा है और चोधी जो अधिया वह संक्रमित ब्यक्ति के साथ लेंगिक बढ़ता हो यानि किसी संक्रमित ब्यक्ति के साथ यदि आप लेंगिक संपर्क करते हैं तो भी आपको इंफेक्शन होने की संभाबना बनी रहें अब बात आदी समाधान की क्योंकि उत्के बलय समस्य बताना यहमारा उद्धिस नहीं है तो समय भन वही है जो समस्या आई समस्या एक सणक्रमित रतत्य है उसके कारण भालता है है समाधान है संक्रमित रत्त नहीं चड़ा जाना चाहिए कं डूसरा है कि真的 के प्रयोक बार बाल लोدمें लगवाने जाए अपने साथ ले जाए तीसरी चीज़ है कि जब आप कॉमन रहते हैं जहां आप डाड़ी कटिंग कराने जाते हैं बड़े-बड़े बैच्छे हो गए बिलेड हमेशा नई इस्तेमाल करने की बाग कहें बारबर से ताकि वो जो बिलेड है वो संक्रिवित ना हो चौतिस चीज होती है कि यदि माता संक्रमित है कोशिश की जाने चाहिए कि वो बच्चे को जन्म ना दे अर्ली स्टेज में है तो क्योंकि एक रोगी व्यक्ति संसार में आएगा जीवन भर उसका कोई ठिकान है क्योंकि एट्स निस्टित मौत है कि इसका हिलाज नहीं तो उसका उसकी केवल एक ही प्रेडाम होता है उसको मरना है क्योंकि रोज और उसका इम्मून सिस्टम है रोज कम जो रूख जाएगा और वो काल के गयल को समझते है और चौतिसी जो बताए गई कि जो लेंगिक संपर्क है संसर्ग है हमारे देश मराद़ पुरसुत्तम र सब्सक्राइब करना चाहिए तो लोगों को लग सकता है कि ऐसा कहा होता है लेकिन कहीं कहीं होता होगा इसी कारण बीमारी भारत में इतनी देली से पहली थी कि इसने पूरी दुनिया में सबसे ज़्याज आइट्स के रोगी भारत बर्स में उत्पन कर दिया तो कहीं लेंगिक मर्यादां को लंगन हुआ है तो मैं फिर से उने लेक करना चाहूंगा कि भगवान मर्यादपुर्शुत्तम राम कि जब विवा हुआ हुआ तो सीता महि आने बचल मांगा कि आप कोशन कंणा कि आप मुझे क्या मुझे क्या देएं कि आप राजा हो और राजा एक Fitness शिर राणिया रख सकता है आपके पिता सिरी की पर और दो आप क्या मुझे मुझे पचल देसका उन्होंने कहा रामा जी बन एक पत्नि जी रहेगा उसके जीन म कभी भी किसी बीजस्री महिलॉट का को सब्ताइब क dieses सब्सक्राइब है तो हम भी जब उनको मानते हैं यहां की मानने से कर अब भ boule करें मैला जितनी है वो एक पती प्रित का पालंग करें इस तरह की बीमारिया कभी नहीं होगी संकट कब आते हैं जब मर्यादाय लागी जाते हैं चानीज आप जानते हैं चानी लोग क्या नहीं खाते संसार में 56 प्रकार के वेंजन होने के बाद भी जब जानवरों को चमगा में होते थे वो हमें भी आई तो अब जब बात आती है इस मनाने का फाइदा क्या है फाइदा यह हुआ हम लोगों ने भारत वर्ष में जब इस गंभी बीमारी को समझा जाना तो बच्चों से सुरुआत की क्योंकि बच्चे देश का भविस हैं भाभी नागरिक हैं हमने स शुद्व तरह सफलता प्राप्ट कर लेंगे क्योंकि जिस तरह से कोई भी भी भीमारी आती जरूरह भारत वर्ष में हम कहते हैं कि समस्याओं को यूं हम बुलाने नहीं जाते हैं लेकिन जब आ जाती हैं तो उन से नहीं घबराते हैं डटकर मकाबला करने की चंप वारत किस तरह से लोग रहते होंगे लेकिन कोरोना में हम सब ने दुनिया को बता दिया कि संकट किसमें भारत एक रहता है कभी कोई बीमारी आती है कभी को जुस्मन का आक्रमन होता है हम सब लोग मिलकर सामना करते हैं आज भी कुछ गिनेचों ने कहीं पर संक्रमन है उन पर भी विजय प्राप करने की कोशिश की जा रही है तुम्हें आसा ही नहीं पूरा विश्वास है कि हमारे जो नव यूवपीड़ी है हमारे जो बर्ष शिक्षक सांती है ज्वान हरो रर्ष भारत करेंगे कि किसीवी इंपेक्षन से वह बचने के लिए स्वतत रहें गे क्योंकि जब हम तरम हम सुष्थत रहें घे तो समरत भारत का निर्मान कर सकते हैं आज आ जैडिए मुच्श्थर मर्शगाट मना रहे हैं वहां कि हमारा भारत थे process नहीं हमारा बार झाल झाल झाल